नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके ही अपने YouTube channel HRI news पर। सभी बड़ी खबरें आप लोगों के सामने एक बार फिर से लेकर के हाजिर हैं, जहां पर जानेंगे सबसे पहले बड़ी खबर में एमसीडी मेयर के चुनाव में जबरदस्त बवाल देखने को मिला है। उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया बोले, कितना गिरोगे भाजपा वालों। सदन में भाजपा और आम आदमी पार्टी के पार्षद एक दूसरे से भिड़ गए हैं, धक्का मुक्की हुई है। पूरी खबर आगे विस्तार से जानेंगे। तो वहीं कांग्रेस छोड़ करके जाने वाले गुलाम नबी आजाद अकेले पड़े हैं। भारत जोड़ो यात्रा के जम्मू कश्मीर पहुंचने से पहले ही कई दिग्गज कांग्रेसी नेताओं ने की है घर वापसी। राज्य के अंदर बना है congressparty के पक्ष में माहौल। और वहीं आप लोगों को बताते चलें, उत्तर प्रदेश में बीजेपी का बड़ा नेता हुआ है गिरफ्तार। क्या है पूरी खबर आगे जानेंगे। इसके साथ ही bharatjodoyatra में जबरदस्त उत्साह देखने को मिल रहा है। bharatjodoyatra में बोले राहुल गांधी, सौ अमीरों के हाथ में है देश की आधी संपत्ति, यही है नरेंद्र मोदी का नया भारत। क्या कुछ आगे कहा है राहुल गांधी ने, खबर जानना आप लोगों के लिए है जरूरी। लगातार बने रहिएगा, इसी प्रकार की तमाम बेहद बड़ी खबरें आगे जानेंगे। तो वहीं दोस्तों, अगर आप लोग भी यही मानते हैं कि bharatjodoyatra के जरिए congressparty मजबूत होगी और राहुल गांधी की छवि एक दिग्गज नेता के रूप में बनकर के उभरेगी, तो आप लोग अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, लाल कलर के बटन को दबा करके चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को जरूर दबाइएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा जय हिंद जय भारत। दरअसल दोस्तों, पहली बड़ी खबर बताते चलें, एमसीडी मेयर चुनाव में जबरदस्त बवाल देखने को मिला है, वोटिंग टली है। मनीष सिसोदिया बोले, कितना गिरोगे भाजपा वालों। बीजेपी यहां पर बहुमत ना होने के बावजूद भी लगातार आम आदमी पार्टी के पार्षदों को अपने पक्ष में करने की कोशिश कर रही है। दिल्ली नगर निगम में मेयर चुनाव के दौरान भारी बवाल मच गया। सदन में भाजपा और आम आदमी पार्टी के पार्षद भिड़ गए, दोनों ओर से धक्का मुक्की भी हुई, बात हाथापाई तक पहुंच गई। इस कारण नवनिर्वाचित पार्षदों को शपथ दिलाने की प्रक्रिया को रोकना पड़ा। हंगामे के पीछे उपराज्यपाल के एक फैसले को जिम्मेदार बताया गया। आम आदमी पार्टी ने कहा है कि एलजी ने मनोनीत पार्षदों को पहले शपथ दिलानी शुरू की, जबकि नियम जीते हुए पार्षदों को पहले शपथ दिलाने की है। इस हंगामे के कारण कड़ाके की ठंड के बीच राजधानी का सियासी पारा और भी गर्मा गया, क्योंकि आप लोगों को बताते चलें, इससे पहले ही आम आदमी पार्टी और एलजी के बीच में विवाद देखने को मिल चुके हैं। आगे जान लेते हैं, सदन में दोनों ओर से एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाए जा रहे थे। आम आदमी पार्टी की ओर से डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने बीजेपी पर यहां पर करारा हमला किया है। ढाई सौ पार्षदों वाले दिल्ली नगर निगम चुनाव में आम आदमी पार्टी के पास स्पष्ट बहुमत है। इस चुनाव में आम आदमी पार्टी ने एक सौ चौंतीस वार्डों में जीत हासिल की है।
हंगामे के बीच आम आदमी पार्टी की ओर से डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने भाजपा पर तीखा हमला बोला। उन्होंने ट्वीट कर लिखा कि एमसीडी में अपने कुकर्मों को छिपाने के लिए और कितना गिरोगे भाजपा वालों, चुनाव टाले, पीठासीन अधिकारी की गैर कानूनी नियुक्ति, मनोनीत पार्षदों की गैर कानूनी नियुक्ति और अब जनता के चुने पार्षदों को शपथ ना दिलवाना। अगर जनता के फैसले का सम्मान ही नहीं कर सकते तो फिर चुनाव ही किस लिए। ये यहाँ पर मनीष सिसोदिया ने बड़ा हमला किया है। बताते चले फिलहाल के लिए एमसीडी मेयर का चुनाव यहां पर टल गया है और अब एक नई तारीख का ऐलान किया जाएगा जिस दिन एमसीडी मेयर का चुनाव होगा। एक और बड़ी खबर बताते चलें, अकेले पड़े हैं गुलाम नबी आजाद। भारत जोड़ो यात्रा के जम्मू कश्मीर पहुंचने से पहले ही कई दिग्गज कांग्रेसी नेताओं ने कर ली है घर वापसी। congressparty के लिए यहां पर राज्य के अंदर बना है जबरदस्त माहौल। आप लोगों को बताते चलें, जम्मू कश्मीर में विधानसभा का चुनाव होना है, इसकी तैयारी में सभी पार्टियां लगी हैं। बीते दिनों जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रहे गुलाम नबी आजाद ने इस्तीफा देकर के डेमोक्रेटिक आजाद पार्टी बनाई थी। इसमें कांग्रेस के कई नेता जुड़े थे, लेकिन अब कांग्रेस की bharatjodoyatra के जम्मू कश्मीर पहुंचने से पहले यहां पर गुलाम नबी आजाद की पार्टी से जुड़े कई दिग्गज नेताओं ने कांग्रेस में वापसी कर ली है। मिली जानकारी के अनुसार गुलाम नबी आजाद की डेमोक्रेटिक आजाद पार्टी से थोड़े समय के जुड़ाव के बाद पूर्व उप मुख्यमंत्री तारा चंद समेत सत्रह बड़े नेताओं ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया और कांग्रेस में अब लौट आए। उनके अलावा कांग्रेस के कई और नेताओं ने घर वापसी की है। कांग्रेस ने इन नेताओं की तस्वीर ट्वीट करते हुए इसकी जानकारी दी है। और वहीं नेताओं के पार्टी में शामिल होने के बाद केसी वेणुगोपाल ने एक बयान जारी किया है। उनका कहना है कि पार्टी ने इन नेताओं की घर वापसी को bharatjodoyatra का असर बताया है। इसके साथ ही बताते चलें, अमित शाह की तरफ से आया है बड़ा बयान। कहा, अयोध्या में राम मंदिर 1 जनवरी 2024 को खुल जाएगा। 2024 में ही लोकसभा का चुनाव भी होना है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने अयोध्या में राम मंदिर खोलने की तारीख घोषित कर दी है। अमित शाह ने त्रिपुरा के सबरूम रैली में कहा कि 1 जनवरी 2024 को अयोध्या में राम मंदिर जनता के लिए खुल जाएगा। अमित शाह त्रिपुरा में पार्टी की रथ यात्रा शुरू करने वहां पर पहुंचे थे। त्रिपुरा में फरवरी मार्च में विधानसभा का चुनाव होने वाला है। इसके साथ ही केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के इस ऐलान पर जेडीयू के प्रवक्ता नीरज कुमार ने तंज कसते हुए कहा है कि भूखे भजन ना होई गोपाला, अगर मंत्री जी ये भी बताते कि 18 करोड़ लोगों को रोजगार कब मिलेगा तो हमारे देश के नौजवानों को कुछ राहत मिलती। तो वहीं दूसरी तरफ bharatjodoyatra से बड़ी खबर आ रही है। पानीपत की धरती से राहुल गांधी का केंद्र सरकार पर बड़ा हमला। हरियाणा बेरोजगारी का चैंपियन है। कांग्रेस की bharatjodoyatra सनौली से शुरू होकर के पानीपत की ऐतिहासिक धरती पहुंची। और वहीं बताते चलें, पार्टी के द्वारा आयोजित रैली को पार्टी के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी, हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा समेत कई कांग्रेसी नेताओं ने संबोधित किया है। इस दौरान कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने महँगाई, बेरोजगारी और अग्निवीर योजना को लेकर के केंद्र सरकार पर जमकर के निशाना साधा है। राहुल गांधी ने कहा है कि हमारी सरकार बनी तो न्याय योजना लागू करेंगे। उन्होंने कहा है कि भाजपा सरकार चंद लोगों के लिए लगातार काम कर रही है। जितना धन आधे हिंदुस्तान के हाथ में है उतना धन सबसे अमीर सौ लोगों के पास है, जबकि इस देश में 140 करोड़ लोग रहते हैं। आज दो हिंदुस्तान बन गए हैं। एक हिंदुस्तान किसान, मजदूर, छोटे दुकानदारों और बेरोजगार युवाओं का है। दूसरा हिंदुस्तान 200 से 300 लोगों का है जिनके पास पूरा का पूरा धन है। राहुल का आगे कहना है कि नोटबंदी ने देश में कारोबार पूरी तरह से खत्म कर दिया, सरकार वादे से मुकर रही है। हरियाणा बेरोजगारी का चैंपियन है। बेरोजगारी में हरियाणा ने आज सबको पीछे छोड़ दिया है। आज बेरोजगारी अड़तीस प्रतिशत है और वहीं उन्होंने पानीपत में बढ़ रहे प्रदूषण को लेकर के भी सरकार को घेरा है। और वहीं राहुल गांधी ने आगे कहा है कि नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान सिर्फ मैं ही नहीं खोल रहा हूं, बल्कि करोड़ों लोग खोल रहे हैं। इस यात्रा ने देश में नफरत को मिटाने का काम किया है। यह यात्रा भारत को जोड़ने का काम कर रही है, ये कहना है रैली के दौरान राहुल गांधी का। तो वहीं इस बीच एक और बड़ी खबर जान लेते हैं। सुनील शेट्टी ने सीएम योगी से की है बायकॉट ट्रेंड हटवाने की गुजारिश, बोले इस कलंक को दूर करने की है बहुत जरूरत। अभिनेता सुनील शेट्टी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से आग्रह करते हुए नजर आए कि हिंदी फिल्म उद्योग के खिलाफ नफरत को मिटाने में मदद करें और सोशल मीडिया पर बॉलीवुड के बहिष्कार के चलन से मुक्ति दिलाएं। तो वहीं अब इस बीच इस पूरे मामले को लेकर के समाजवादी पार्टी की तरफ से बयान आया है। समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव ने भारतीय जनता पार्टी पर अपनी राजनीतिक विचारधारा को आगे बढ़ाने के लिए सिनेमा का इस्तेमाल करने का आरोप लगाया है। पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने ट्वीट करते हुए लिखा कि फिल्म मनोरंजन का साधन है, लेकिन भाजपा सरकार ने इसे सियासी विचारधारा का हथकंडा बना लिया है। सिनेमा के विषय को ही नहीं, सिनेमा जगत को भी भाजपा की डर और अविश्वास फैलाने वाली नफरत की तलवार से दो फाड़ किया जा रहा है। ये यहाँ पर अखिलेश यादव ने तंज कसा है और कहा है कि प्रचार के लिए फिल्मों का इस्तेमाल कर रही है भाजपा। तो वहीं इसके साथ ही अखिलेश यादव ने अपने अगले ट्वीट में कहा कि मुंबई में रोड शो करने से पहले भाजपा सरकार उत्तर प्रदेश में लगातार बंद हो रहे उद्योगों व कारोबार की दुर्दशा जान ले। बड़े पूंजीपतियों को बढ़ावा देना तथा मध्यम एवं लघु उद्योग व छोटे व्यापारियों को खत्म करना भाजपा की घातक नीति है, जिसके कारण लोगों का काम चौपट हुआ है व वे लोग बेरोजगारी का सामना कर रहे हैं। ये यहाँ पर अखिलेश यादव ने राज्य की योगी सरकार को घेरा है। एक और बड़ी खबर बताते चलें।
कॉलेजियम पर सुप्रीम कोर्ट बोला, सिस्टम फॉलो करना ही होगा, केंद्र सरकार ने दिया है ये जवाब। कॉलेजियम पर सुप्रीम कोर्ट के कड़े रुख के बाद केंद्र सरकार अब नरम पड़ गई है। केंद्र सरकार ने आश्वासन दिया है कि वह तीन दिन के भीतर हाई कोर्ट के लिए चौवालीस जजों के नामों की सिफारिश करेगी। केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि वह कॉलेजियम की सिफारिशों पर कदम उठाने के लिए समय सीमा का पालन करने को तैयार है। आश्वासन से पहले सुप्रीम कोर्ट ने कॉलेजियम की सिफारिशों में देरी के लिए केंद्र सरकार की खिंचाई की और पूछा था कि क्या इसमें तीसरे पक्ष का हस्तक्षेप भी शामिल है। सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के लिए जजों की नियुक्ति में देरी पर एक याचिका पर सुनवाई करते हुए सरकार से कहा था कि लंबित नामों को जल्द से जल्द पास किया जाए, जिसके बाद यहाँ पर केंद्र सरकार अब नरम पड़ती हुई नजर आ रही है। इस बीच एक और खबर आप लोगों को बताते चलें। यूपी के गाजियाबाद में नशे में धुत बीजेपी नेता हुआ है गिरफ्तार, कार में लगे हूटर को बजाने से रोका तो दरोगा को दी हैं गालियां। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद के बीजेपी का युवा मोर्चा का नगर अध्यक्ष बीती देर रात नोएडा के थाना दनकौर में पुलिस से अभद्रता करने के मामले में गिरफ्तार किया गया है। पुलिस के मुताबिक वह शराब के नशे में धुत था और कार में सायरन बजाने, ब्लैक फिल्म होने, कार के पेपर ना होने के चलते उसकी कार को भी सीज किया गया है। ये यहाँ पर पुलिस ने बीजेपी नेता के सत्ता के नशे को उतार दिया है। एक और बड़ी खबर बताते चलें, बीजेपी की नफरती राजनीति की खाई को प्रेम भाव से भरने का काम कर रही है ये ऐतिहासिक भारत जोड़ो यात्रा। कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे का बयान। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा है कि बीजेपी के द्वारा जो भाई को भाई से लड़ाने की नफरती राजनीति की जा रही है, उस खाई को प्रेम भाव से भरने का काम ये ऐतिहासिक पदयात्रा यानी कि भारत जोड़ो यात्रा कर रही है। उन्होंने कहा है कि राहुल गांधी और हमारे भारत यात्री इस सुखद कार्य को लगातार पूरा कर रहे हैं और उनका आगे कहना है कि भाजपा को उसके मंसूबों में किसी भी कीमत पर कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। तो वहीं एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। आर्थिक सुधार के मोदी सरकार के दावों के बावजूद देश में नहीं बढ़ रहा है निवेश, बेरोजगारी दर में भी लगातार बढ़ोतरी जारी है। केंद्र की मोदी सरकार पर लेफ्ट ने बड़ा हमला बोला है। सीपीआईएम ने कहा है कि आर्थिक सुधार के सरकार के द्वारा किए गए सभी प्रचार और दावों के बावजूद देश की उत्पादक क्षमताओं को बढ़ाने के लिए निवेश नहीं बढ़ रहा है। इसके साथ ही centre for monitoring Indian economy का डेटा शेयर करते हुए पार्टी ने कहा है कि बेरोजगारी दर का हाल ये है कि नवंबर के मुकाबले दिसंबर तक ही तीन फीसदी का उछाल आ गया। बेरोजगारी दर में भी लगातार वृद्धि जारी है। इस बीच आप लोगों को एक और बड़ी खबर बताते चले, महाराष्ट्र से आ रही है खबर। संजय राउत के खिलाफ गैर जमानती वारंट किया गया है जारी। बीजेपी के नेता किरीट सौम्या की पत्नी की मानहानि याचिका से जुड़ा है पूरा मामला। शिवसेना के सांसद संजय राउत की मुश्किलें एक बार फिर से बढ़ती हुई दिख रही हैं। आपको बता दें कि वारंट बीजेपी के नेता किरीट सोमैया की पत्नी की मानहानि याचिका से जुड़ा हुआ है। दरअसल संजय राउत को मानहानि के मामले में बार-बार समन जारी किया गया, लेकिन उसके बाद भी शिवसेना के सांसद कोर्ट में हाजिर नहीं हो रहे थे। ऐसे में मुंबई की शिवड़ी कोर्ट ने संजय राउत के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया है। ये यहाँ पर दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें हमने आप लोगों तक पहुंचाई। इन खबरों को लेकर के आप लोगों की क्या कुछ राय है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।